जय हिंद। Welcome back to VijayPath Education Palampur. आप सभी का एक बार फिर से Vijaypath Education के इस ऑनलाइन प्लेटफॉर्म पर स्वागत है। तो टारगेट Army अग्निवीर आपके लिए इंपॉर्टेंट सेशन ये रहेगा। अग्निवीर जीडी क्लर्क टेक्निकल का 17 अप्रैल से आपके एग्जाम स्टार्ट हो रहे हैं। ऑनलाइन पहली बार आपका एग्जाम रखा गया है Army के द्वारा। तो मैं आप सबके लिए आज एक जीके का प्रैक्टिस सेट लेके आया हूँ। ये जीके के क्वेश्चन आपके Army के अलावा Himachal police, patwari, JOA, BSF, ITBP, SSC, clerical या अदर जो भी हमारे स्टेट या centre all one day competitive exam रहते हैं उनके लिए हमारा सेशन मोस्ट इंपॉर्टेंट रहेगा। सो, वीडियो को मैं शुरू करने से पहले आपको बता दूं, वीडियो को एक बार अपने फ्रेंड्स में शेयर कर दें क्योंकि लंबी हमारी क्लास ये चलने वाली है और टू the point हम क्वेश्चन को हिट करेंगे। कमेंट में आप अपने आंसर देते चलें साथ साथ में, और जितने भी स्टूडेंट हमारे साथ जुड़े हैं एक बार लाइक आप ज़रूर कर दें क्लास को। सो स्टार्ट करते हैं आज के इस इंपॉर्टेंट सेशन को। जल्दी से कमेंट आपको करना है आंसर। पहला क्वेश्चन आपके पास दिया गया है, भीम बेटका गुफा किस राज्य में स्थित है? चार ऑप्शन है, तेलंगाना, कर्नाटक, ओडिशा और मध्य प्रदेश। तो भीम बेटका गुफा किस राज्य में स्थित है? तो ये हमारी स्थित कहाँ पर है? मध्य प्रदेश में ये स्थित है। भोपाल से ये 45 किलोमीटर जो है वो दूर है और मध्य प्रदेश में जो है ये स्थित है भीमबेटका गुफा। तो जिनका भी आंसर ऑप्शन डी आया है वो बिल्कुल सही है। अगला क्वेश्चन है आपके पास, सिंधु घाटी सभ्यता की लिपि कौन सी थी? जल्दी से इस क्वेश्चन का आप आंसर करें। तमिल, खरोष्ठी, अज्ञात या फिर ब्रह्मी, कौन सी लिपि जो है वो सिंधु घाटी सभ्यता की लिपि थी? जल्दी से आंसर करें। आ, बिल्कुल इंपॉर्टेंट क्वेश्चन आप सभी के लिए, और जो भी स्टूडेंट हमारे साथ जुड़े हैं एक बार वीडियो को लाइक आप जरूर कर दें क्योंकि इंपॉर्टेंट सेशन आपका ये रहने वाला है। लंबी क्लास आपके लिए ये चलेगी जीके की। और पिछले कल हमने जो है वो Army जीडी का एक कंप्लीट प्रैक्टिस सेट हमने डिस्कस किया था, तो वहां पर भी काफी अच्छा रिस्पॉन्स जो है वो बच्चों का रहा था। तो इस क्वेश्चन का आंसर जिन्होंने ऑप्शन सी इस क्वेश्चन का आंसर दिया है वो बिल्कुल सही है। तो अज्ञात सिंधु घाटी सभ्यता की जो लिपि थी वो क्या थी? अज्ञात थी, मतलब हमें उसका पता ही नहीं था। ये चीज आपको यहाँ पर ध्यान में रखनी है। तो राइट ऑप्शन कौन सा रहेगा? ऑप्शन सी जो है वो इस क्वेश्चन का बिल्कुल सही आंसर रहेगा। अगला क्वेश्चन है जल्दी से, मोहनजोदड़ो का स्थानीय नाम क्या था? तो मोहनजोदड़ो को अन्य किस नाम से भी जाना जाता है? जल्दी से, रेगिस्तान का टीला, नदीमुख भूमि का टीला, मृतकों का टीला या फिर जीवन का टीला। तो इंपॉर्टेंट क्वेश्चन है, एग्जाम में पूछा जाने वाला प्रश्न है।
और जो आपकी Army की एसके की बुक रहती है उसमें ये क्वेश्चन डिस्कस किया गया है। मृतकों का टीला, ऑप्शन सी जो है वो इस क्वेश्चन का बिल्कुल सही आंसर है रहेगा। तो इसकी खोज जो है वो 1922 में राखलदास बनर्जी के द्वारा जो है वो की गई थी। अगला प्रश्न, मोहनजोदड़ो में सबसे बड़ा भवन कौन सा है? जल्दी से क्वेश्चन को हम हिट करेंगे। मोहनजोदड़ो में सबसे बड़ा भवन कौन सा है? विशाल स्नानागार, धान्यागार, स्तंभ हॉल या फिर दो मंजिला मकान। तो ये आपको पता होना चाहिए कौन सा जो है वो सबसे बड़ा भवन था। सबसे बड़ा भवन कौन सा है? मोहनजोदड़ो का सबसे बड़ा भवन कौन सा है? तो मोहनजोदड़ो का सबसे बड़ा भवन जो है वो कौन सा है? धान्यागार है। ये चीज आपको ध्यान में रखनी है क्योंकि कुछ स्टूडेंट ने आंसर यहाँ पर विशाल स्नानागार दिया है। नहीं, ये सबसे बड़ा भवन नहीं था। विशाल स्नानागार मोहनजोदड़ो में मिला था, लेकिन ये सबसे बड़ा भवन नहीं था। ये चीज आपको ध्यान में रखनी है, ये सबसे बड़ा भवन नहीं था। इसकी लंबाई में जो है वो क्या था? इसकी लंबाई जो है वो 45 मीटर तक लंबी थी और स्नानागार की लंबाई थी टोटल 11 मीटर के आसपास। इसलिए धान्यागार जो है वो सबसे बड़ा भवन है, लेकिन स्नानागार मिला कहाँ पर है? ये मिला है मोहनजोदड़ो में। अगला प्रश्न, विशाल स्नानागार ग्रेट बाथ कहाँ पर मिला है? ये चीज आप यहाँ पर आ, पिछले क्वेश्चन में मैंने आपको यहाँ पर डिस्कस किया, विशाल स्नानागार कहाँ पर मिला था, तो आपको पता है मोहन जोदड़ो में जो है ये आपको मिला था। तो ऑप्शन डी इसका बिल्कुल सही आंसर रहेगा। अगला प्रश्न है, सिंधु घाटी के लोगों की एक महत्वपूर्ण रचना निम्नलिखित में से किसकी मूर्ति थी? कौन सी मूर्ति जो थी वो सिंधु घाटी सभ्यता में मिली थी? नटराज की मिली थी, नृत्य करती हुई बालिका की, बुद्ध की या फिर नरसिंहा की? जल्दी से इसका आंसर करें। तो नृत्य करती हुई लड़की की मूर्ति जो है वो वहां पर मिली थी, इसलिए ऑप्शन बी जिन्होंने भी आंसर दिया है वो बिल्कुल सही आंसर आपका रहेगा। अगला प्रश्न, हिस्ट्री के क्वेश्चन अभी तक हमारे चले हैं प्राचीन भारत के। सिंधु घाटी सभ्यता का पतन नगर कौन सा है, यानी कि बंदरगाह कौन सा था सिंधु घाटी सभ्यता का? कालीबंगन, लोथल, रोपड़ या फिर मोहनजोदाड़ो, कौन सा इसका बिल्कुल सही आंसर रहेगा? तो बंदरगाह जो था वो कहां पर था? वो था लोथल में। ऑप्शन बी क्या होगा इस क्वेश्चन का बिल्कुल सही आंसर रहेगा। जल्दी से आप कमेंट करके बताएं कि लोथल किस जिले में पड़ता है और किस नदी के किनारे में पड़ता है। लोथल किस जिले में, सॉरी किस राज्य में पड़ता है और किस नदी के किनारे में ये पड़ता है। जल्दी से अपना आंसर यहाँ पर कमेंट करें। अगले क्वेश्चन के ऊपर आते हैं, वेद शब्द का अर्थ क्या है? चार ऑप्शन है, ज्ञान, बुद्धिमत्ता, कुशलता और शक्ति। आपको पता होना चाहिए कौन सा इसका राइट आंसर रहेगा। वेद शब्द का मतलब क्या होता है? तो टोटल चार प्रकार के वेद थे और वेद शब्द का अर्थ क्या है? ज्ञान। तो यानी कि ऑप्शन ए क्या रहेगा? नॉलेज। इसका बिल्कुल सही आंसर यहाँ पर रहने वाला है। अगला प्रश्न, आर्यों को एक जाति कहने वाला पहला यूरोपियन कौन सा था? जल्दी से कमेंट करके आप यहां पर बताएं अपना आंसर। एक बार वीडियो को शेयर आप जरूर कर दें। आर्यों को एक जाति कहने वाला पहला यूरोपियन कौन सा था? ऐसा कौन सा यूरोपियन पर्सन था जिसने आर्यों को कहा, क्या कहा था कि आर्य क्या है, एक कास्ट है, क्या है, एक जाति है। तो ये किसने कहा था? सर विलियम जॉन्स ने, एच एच विल्सन ने, मैक्स मूलर ने या फिर जनरल कनिंघम ने। किसने कहा था? तो मैक्स मूलर ने जो है ये कहा था कि आर्य क्या है, एक जनजाति है, एक जाति है। तो बिल्कुल सही आंसर जिन्होंने ऑप्शन सी इसका आंसर दिया है वो बिल्कुल राइट आंसर उनका रहेगा। अगला प्रश्न है, भारतीय प्रतीक पर जो चिन्हित किया गया है, लिखा गया है सत्यमेव जयते, कहाँ से लिया गया है? ये तो आपको पता ही होना चाहिए। चार ऑप्शन दिए गए हैं, ऋग्वेद, मत्स्य पुराण, भगवद गीता या फिर Mundaka Upanishad. Army, GD, technical, clerical का सबसे इंटरेस्टिंग और सबसे ज्यादातर पूछे जाने वाला ये प्रश्न रहेगा। तो जो भी यहाँ पर आंसर अपना डी करेंगे वो बिल्कुल सही आंसर है, और जिन्होंने भी अपना आंसर ए बी सी से चूज किया है तो आपको यहाँ पर ज्यादा मेहनत की तैयारी आपको यहाँ पर करनी पड़ेगी। तो मुंडको उपनिषद से जो है वो सत्यमेव जयते जो है वो लिया है। इसका मतलब क्या है? इसका मतलब है सत्यमेव जयते का मतलब है सत्य की हमेशा विजय होगी। अगला प्रश्न, प्रसिद्ध गायत्री मंत्र कहाँ से लिया गया है? तो इसी कर, प्रकार की आपको क्लासेस जो हैं वो आपको डेली यहाँ पर देखने को मिलेंगी Vijaypath Education के द्वारा। तो एक बार वीडियो को आप लाइक ज़रूर कर दें, शेयर ज़रूर करें, और जो भी फ्रेंड्स हमारे नए आज इस क्लास के साथ जुड़े हैं सब्सक्राइब जरूर करें। गायत्री मंत्र कहाँ से लिया गया है? यजुर्वेद, अथर्ववेद, ऋग्वेद या सामवेद? टोटल चार वेद आपके पास दिए गए हैं। तो गायत्री मंत्र जो है वो लिया गया है ऋग्वेद से। ऑप्शन सी इसका सही आंसर रहेगा। तो जिनका आंसर ऑप्शन सी है वो बिल्कुल सही आंसर के ऊपर जा रहे हैं। ऋग्वेद से लिया गया, ऋग्वेद के तीसरे मंडल से ये लिया गया है। ऋग्वेद के कौन से मंडल से? तीसरे मंडल से लिया गया है। जल्दी से आप अपना आंसर यहाँ पर कमेंट करें कि गायत्री मंत्र किस भगवान के लिए है। गायत्री मंत्र जो है वो किस भगवान को समर्पित है, किस भगवान से ये संबंधित है, कौन से भगवान से ये रिलेट करता है। अपना आंसर जरूर यहाँ पर बताएँ। अगला प्रश्न, क्वेश्चन नंबर ट्वेल्थ, जल्दी से क्लास को एक बार शेयर जरूर कर दें। बुद्ध किस वंश से संबंधित थे? अभी क्वेश्चन की होड़ लगने वाली है। हंड्रेड क्वेश्चन हम जीके के यहाँ पर डिस्कस करने वाले हैं। और Army के लिए क्योंकि सत्रह अप्रैल से आपका एग्जाम जो है वो स्टार्ट होने जा रहा है, तो इसके लिए जो है वो जितनी भी शिफ्ट आपकी रहेंगी वहां पर आपको यहाँ पर आज की इस क्लास से कहीं ना कहीं पे आपको क्वेश्चन देखने को जरूर मिलेंगे। तो बुद्ध किस वंश से संबंधित थे, कौन से क्लैन से वो संबंधित थे? तो गात्रिक, मौर्य, शाक्य या फिर कुरु, कौन से वंश से वो संबित संबंधित रख थे, संबंध रखते थे। तो बौद्ध धर्म के जो प्रवर्तक थे महात्मा बुद्ध, वो जो थे वो कौन से वंश से संबंधित थे? ऑप्शन सी शाक्य वंश से वो संबंधित थे। ये थोड़ा सा अप लेवल का क्वेश्चन यहाँ पर डाला गया है। अगला प्रश्न है, प्रथम बौद्ध परिषद कहाँ पर आयोजित की गई थी? वैशाली, कश्मीर, राजगृह या फिर पाटलिपुत्र, कहाँ पर ये रखी गई थी? प्रथम बौद्ध परिषद कहाँ पर आयोजित की गई थी, कहाँ पर ये हुई थी? तो ये आपको यहाँ पर बताना है। प्रथम बौद्ध परिषद कहाँ पर हुई थी? तो चार ऑप्शन दिए गए हैं। ऑप्शन सी राजगढ़ जो है वो इसका क्या रहेगा, बिल्कुल सही आंसर यहाँ पर रहने वाला है। अगला प्रश्न क्या है, बुद्ध का अर्थ क्या है? पहले मैंने आपसे पूछा था वेद का अर्थ क्या है, वेद का अर्थ, अर्थ होता है ज्ञान, और अब आपसे पूछा गया है बुद्ध का अर्थ क्या है। ऑप्शन ए ज्ञान प्राप्ति, धर्म प्रचारक, प्रतिभाशाली या फिर शक्तिशाली। क्या इसका सही आंसर रहेगा? तो बुद्ध का राइट आंसर क्या रहेगा? बुद्ध का राइट आंसर है, बुद्ध का अर्थ क्या है? ज्ञान प्राप्ति, ऑप्शन ए। जिनका भी आंसर है वो बिल्कुल सही जा रहे हैं। तो छह वर्षों की साधना के दौरान जो है वो 35 वर्ष की आयु में वैशाख पूर्णिमा की रात को पीपल के वृक्ष के नीचे जो है वो बुद्ध को ज्ञान प्राप्त हुआ था। और बुद्ध का बचपन का नाम क्या था? सिद्धार्थ था। आपको पता होना चाहिए कौन से पेड़ के नीचे ज्ञान प्राप्त किया है, पीपल के पेड़ के नीचे जो है वो उन्होंने ज्ञान प्राप्त किया है। तो बुद्ध, बुद्ध का मतलब ही क्या है? ज्ञान प्राप्ति। अगला प्रश्न, निम्न में से बौद्ध साहित्य की पहचान कीजिए। कौन सा एक बौद्ध ग्रंथ है, बौद्ध साहित्य है? त्रिपिटक, उपनिषद, अंग या फिर आरण्यक। कौन सा इसका राइट आंसर रहेगा? तो बुद्ध के जो साहित्य थे वो क्या थे? वो थे त्रिपिटक थे। और कौन सी भाषा में लिखे गए थे? तो वो लिखे गए थे पाली भाषा। त्रिपिटक ऑप्शन ए इसका सही आंसर रहेगा। तो जो भी स्टूडेंट हमारे साथ जुड़े हैं जिन्होंने आंसर ए दिया है वो बिल्कुल सही आंसर यहाँ पर उनका रहेगा। अगला प्रश्न जल्दी से, क्वेश्चन नंबर 16 हमारा चल पड़ा है। धातु से बने सिक्के सबसे पहले प्रकट हुए थे, यानी कि सबसे पहले धातु के मेटल के सिक्के जो हैं वो कहाँ पर मिले थे? हड़प्पा में, उत्तर वैदिक काल में, बुद्ध के काल में या फिर मौर्य के काल में। तो कौन सा इसका सही आंसर रहेगा? जल्दी से आप आंसर यहाँ पर बताएँ कि धातु के बने सिक्के जो हैं वो पहली बार कहाँ पर मिले थे, कहाँ पर उन्हें खोजा गया था। तो पहली बार जो है वो इन ऑप्शन के अकॉर्डिंग जो आपका राइट आंसर रहेगा वो है आएगा आपके पास बुद्ध के काल में। तो बुद्ध के काल में जो है वो इन्हें क्या ये ये प्रकट किए गए थे और ये जो थे वो ज़्यादातर चांदी और तांबे के ही सिक्के थे और इन्हें जो है वो आहत सिक्के के नाम से या फिर पंचमार्क सिक्के के नाम से भी जो है वो जाना जाता था। तो ऑप्शन सी बुद्ध के काल में जो है ये इसका राइट आंसर रहेगा। अगला प्रश्न क्वेश्चन नंबर 17 क्वेश्चन आपका चला है जीके का, और यहाँ पर आप एक जीके की शीट आप बनाते चलें, एक पेज ले लें वहाँ पर आपको लिखना है जीके का टेस्ट नंबर आज है आपका सेकंड टेस्ट रहेगा जीके का, और उसमें आपको क्या लिखना है, उसमें आपको आंसर लिखते चलना है कि आपका फर्स्ट क्वेश्चन क्या हुआ, ठीक हुआ, सेकंड क्वेश्चन आपका ठीक हुआ, थर्ड क्वेश्चन क्या हुआ, ठीक हुआ, फोर्थ क्वेश्चन आपका गलत हुआ। तो इस तरीके से शीट बनाते चलें और लास्ट में चेक करें कि क्या हंड्रेड क्वेश्चन में से आपके कितने आंसर जो है वो बिल्कुल सही आंसर रहेंगे। सो क्वेश्चन है आपके पास, बौद्ध धर्म में बुल का संबंध जीवन, बुद्ध के जीवन की किस घटना के साथ था? तो बुद्ध के जीवन में जो है वो, बुद्ध के जीवन में एक बुल का संबंध जो है वो बताया गया है, डिफरेंट रिलेशन जो है वो बताया गया है कि बुल यानी कि सांड का संबंध जो है वो किस घटना से संबंध रखता है। तो बौद्ध धर्म में बुल का संबंध बुद्ध के जीवन की किस घटना के साथ जुड़ा हुआ है? तो बुद्ध के जीवन में जो है वो बड़े सारे जानवरों का जो है वो संबंध बताया गया है, जैसे सांड का जो संबंध है यानी कि बुल का संबंध जो है वो किससे बताया गया है, उनके जन्म से बताया गया है। घोड़े का संबंध जो है वो गृह त्याग से बताया गया है। उसके बाद पीपल का संबंध जो है वो ज्ञान से बताया गया है और स्तूप का संबंध जो है वो उनकी मृत्यु से बताया गया है। तो जिनका भी आंसर ऑप्शन ए है वो बिल्कुल सही आंसर की तरफ जा रहे हैं। अगला प्रश्न है, बुद्ध धम्म और संघ मिलकर क्या कहलाते हैं? जल्दी से इस क्वेश्चन का आप आंसर करें, क्या इसका राइट आंसर रहेगा? आपको बोला गया है बुद्ध धम्म और संघ मिलकर क्या कहलाते हैं? तो बुद्ध के ये क्या हैं? त्रिरत्न है, त्रिवर्ग है, त्रि सर्ग हैं या फिर त्रिमूर्ति हैं। तो बुद्ध धम्म संघ जो हैं ये बौद्ध के जो हैं वो क्या कहलाते हैं? त्रिरत्न कहलाते हैं। तीन रत्नों का समूह है यानी कि बुद्ध धम्म और संघ। तो ऑप्शन ए जिनका भी है वो बिल्कुल सही आंसर है उनका यहाँ पर रहेगा। अगला प्रश्न जल्दी से, इच्छा सब कष्टों का कारण है, इसका प्रचार करने वाला धर्म कौन सा है? ये वाक्य किसने कहा था? इच्छा सब कष्टों का कारण है, ये कौन सा धर्म कहता है? बौद्ध धर्म है, जैन धर्म, सिख धर्म या फिर हिंदू धर्म? जल्दी से आंसर करें। 19 क्वेश्चन आपका यहाँ पर चला है, 100 क्वेश्चन की सीरीज मैं आपके लिए यहाँ पे लेके आया हूं। जल्दी से इस क्वेश्चन का आप आंसर करें। इच्छा सब कष्टों का कारण है, ये किसने कहा था? तो ये कहा था बौद्ध धर्म ने। ऑप्शन ए इसका क्या रहेगा? बिल्कुल सही आंसर रहेगा। अगला क्वेश्चन जल्दी से आंसर आप बताएं, महावीर कौन थे? इंटरेस्टिंग क्वेश्चन है और यहाँ पर बच्चे जो हैं वो पजल हो जाते हैं कई बार। 21 आए, 22, 23, 24, कौन सा इसका तीर्थ का रहेगा ये महावीर कौन से नंबर के तीर्थकर थे? 21 थे, 22, 23 या फिर 24। तो कौन से नंबर के थे महावीर जो थे? ये 24वें तीर्थकर थे। तो ऑप्शन बी जिनका भी है वो बिल्कुल सही आंसर उनका रहेगा। और जैन धर्म के जो तेईसवें तीर्थकर थे, तेईसवें की बात करता हूं तो ये भी कई बार पूछ लिया जाता है। तो पार्श्वनाथ, पार्श्वनाथ जो थे ये इसके क्या थे? तेईसवें तीर्थ तीर्थकर थे, ये आपको पता होना चाहिए। अगला क्वेश्चन है, भारत में जैन धर्म का संस्थापक किसे माना जाता है? बड़ा इंटरेस्टिंग क्वेश्चन, क्वेश्चन नंबर 21 हमारा चला है। भारत में जैन धर्म का संस्थापक किसे माना जाता है? गौतम को, महावीर को, चंद्रगुप्त को या फिर अशोक को? जल्दी से अपना आंसर कमेंट करें। जैन धर्म का संस्थापक किसे कहते हैं? तो यहां पर महावीर को क्या कहा जाता है? जैन धर्म का संस्थापक कहा जाता है। ऑप्शन बी जिनका भी है वो बिल्कुल सही आंसर यहाँ पर जो है वो उनका यहाँ पर रहेगा। महावीर को जो है वो जैन धर्म का संस्थापक कहा जाता है। और जल्दी से अपना एक आंसर यहाँ पर आप बताएं, कमेंट करें, जैन धर्म के प्रथम तीर्थकर कौन थे? प्रथम तीर्थकर कौन थे, क्या नाम था उनका? जल्दी से आंसर आप यहाँ पर कमेंट करें। अगला क्वेश्चन है, जैन धर्म का पहला तीर्थकर किसे माना जाता है? यही क्वेश्चन मैंने आपसे कमेंट करने के लिए बोला और देखिए आपका 22 क्वेश्चन जो है वो यही यहाँ पर निकल के आया। जैन धर्म का पहला तीर्थकर कौन सा था? पार्श्वनाथ, महावीर स्वामी ऋषभदेव या फिर अजितनाथ। तो क्या उनका सही आंसर यहाँ पर रहेगा? तो जिन्होंने भी आंसर ऋषभदेव किया है ऑप्शन सी उनका क्या रहेगा? बिल्कुल सही आंसर रहेगा। ये सभी क्वेश्चन आपके सीआरपीएफ, बीएसएफ, आईटीबीपी इन सभी एग्जाम के लिए भी आपके क्या रहेंगे? मोस्ट इंपॉर्टेंट रहेंगे। अगला प्रश्न, जैन साहित्य को क्या कहते हैं? तो जैन साहित्य को क्या कहा जाता है? त्रिपिटक, वेद, आर्य सूत्र या फिर अंग। जैन साहित्य को क्या कहते हैं? जल्दी से अपना आंसर आप करें। अगर मैं बौद्ध साहित्य की बात करूं तो उसे कहा जाता था त्रिपिटक। वैसे ही जैन साहित्य को कह, क्या कहते हैं? अंग कहते हैं। ऑप्शन डी जिनका भी राइट आंसर है ऑप्शन डी जो है वो बिल्कुल सही आंसर इनका यहाँ पर रहेगा। अंग जो है वो किसे कहते हैं? जैन साहित्य को अंग कहा जाता है। अगला क्वेश्चन है, प्राचीन भारत का प्रसिद्ध शासक कौन सा था जिसने अपने जीवन के अंतिम दिनों में जैन धर्म अपनाया था? मोस्ट इंपोर्टेंट क्वेश्चन है हिस्ट्री का ये। प्राचीन भारत का वो कौन सा शासक था जब उसकी मृत्यु होने वाली थी, जीवन के अंतिम दिन उसके चले थे, तो उसने अपना धर्म जो है वो कौन सा अपनाया था? जैन धर्म को अपना लिया था। तो वो कौन सा था? वो शासक था चंद्रगुप्त। काफी महान शासक रहा था प्राचीन भारत में। ऑप्शन सी चंद्रगुप्त क्या है, ये बिल्कुल सही आंसर रहेगा।
अगला प्रश्न है, उस राज्य का नाम बताइए, ये भी इंपॉर्टेंट क्वेश्चन है, क्वेश्चन नंबर 25 मोस्ट इंपॉर्टेंट है। उस राज्य का नाम बताइए जिसने पहली बार युद्ध में हाथियों का इस्तेमाल किया था। इंपॉर्टेंट क्वेश्चन रहेगा, कौशल, मगध, चंपा या फिर अवंती, कौन सा राज्य था ये? तो कौन सा राज्य था? मगध राज्य था। मगध राज्य, ऑप्शन बी, मगध राज्य ने क्या किया था? पहली बार युद्ध के लिए हाथियों का उपयोग जो है वो किया था। मगध सेना में जंगली हाथियों का उपयोग जो है वो किया गया था। अगला क्वेश्चन, जल्दी से अपना आंसर यहाँ पर आप कमेंट करें। प्राचीन काल में स्रोत सामग्री लिखने के लिए प्रयुक्त भाषा कौन सी थी? यानी कि पूरा प्राचीन काल में जो हम स्रोत लिखते थे उनके लिखने के लिए कौन सी भाषा उपयोग में ली जाती थी? संस्कृत भाषा, पाली भाषा, ब्राह्मी भाषा या फिर खरोष्ठी भाषा, कौन सी भाषा का उपयोग किया जाता था? तो प्राचीन काल में संस्कृत सबसे प्राचीन भाषा है। संस्कृत भाषा का उपयोग जो है वो प्राचीन काल में लिखने के लिए जो है वो किया जाता था। अगला क्वेश्चन मोस्ट इंपॉर्टेंट, और ये ये तो अगर आप हिस्ट्री से अगर आप कुछ नॉलेज लेना चाहते हैं तो स्टार्टिंग ही यही इस क्वेश्चन से होती है। हेरोडोटस को क्या माना जाता है, क्या माना जाता है? जल्दी से अपना आंसर कमेंट करें। ये क्वेश्चन आपका गलत नहीं होना चाहिए। इतिहास का जनक, भूगोल का जनक, राजनीतिक शास्त्र का जनक या फिर दर्शन शास्त्र का जनक। अगर आप हिस्ट्री में हल्का सा भी अगर इंटरेस्ट रखते हैं तो ये क्वेश्चन आपका गलत नहीं होना चाहिए। ये सारे के सारे स्टूडेंट्स का आंसर बिल्कुल सही होना चाहिए। इतिहास का जनक, हिस्ट्री के फाउंडर किसे कहा कहा जाता है? हेरोडोटस को कहा जाता है। तो ऑप्शन ए क्या रहेगा? बिल्कुल सही आंसर रहेगा। अगला मोस्ट इंपोर्टेंट क्वेश्चन, महाभाष्य लिखा गया था। महाभाष्य लिखा था, किसने लिखा था? गार्गी ने, मनु ने, बाण ने या फिर पतंजलि ने? महाभाष्य के रचनाकार कौन थे? जल्दी से अपना आंसर यहाँ पर बताएँ। गार्गी, मनु, बाण या फिर पतंजलि। जल्दी से अपना आंसर यहाँ पर कमेंट करें, हमारे साथ शेयर करें, क्योंकि महाभाष्य लिखा था किसने? महर्षि पतंजलि ने। और योग के जनक भी किसे कहा जाता है? महर्षि पतंजलि को ही माना जाता है। तो ऑप्शन डी जिनका सही है वो बिल्कुल यहाँ पर सही जा रहे हैं। अगला क्वेश्चन जल्दी से ट्वेंटी नाइन्थ क्वेश्चन रहेगा, यूनानियों को भारत से बाहर किसने निकाला था? थोड़ी सी फास्ट सीरीज मैंने खुद यहाँ पर चलाई है, क्योंकि पिछले कल जो है वो हमारे क्वेश्चन टोटल 50 रहे थे, जिसमें काफ़ी टाइम हमें जो है वो लगा था समझाने के लिए, क्योंकि मैं इंपॉर्टेंट फैक्ट को भी आपके साथ शेयर कर रहा था। आज थोड़ी सी फास्ट सीरीज जो है वो आपके लिए यहाँ पे रखूंगा। यूनानियों को भारत से बाहर किसने निकाला था? कौन सा वो शासक था? चंद्रगुप्त मौर्य था, चंद्रगुप्त विक्रमादित्य था, अशोक था या फिर बिंदुसार था? जल्दी से अपना आंसर यहाँ पर कमेंट करिए। यूनानियों को भारत से बाहर किसने निकाला था? चंद्रगुप्त मौर्य ने निकाला था। महान शासक रहे थे प्राचीन भारत के। ऑप्शन ए जिन्होंने भी आंसर दिया है वो बिल्कुल सही आंसर अपना यहाँ पर जा रहे हैं। एक बार अपना स्कोर जो है वो कमेंट कर दें।
कि अभी तक ये जो 30 क्वेश्चन हमारा चला है, 30 क्वेश्चन में अभी तक आपके जीके के कितने क्वेश्चन जो हैं वो बिल्कुल सही हो चुके हैं। टोटल 100 क्वेश्चन की सीरीज हमारी रहेगी और लगभग आपके एग्जाम के लिए आपको जो है 80 से ज़्यादा क्वेश्चन बिल्कुल सही करने हैं। क्वेश्चन है क्वेश्चन नंबर 30, चंद्रगुप्त मौर्य ने अपने अंतिम दिन कहाँ पर गुजारे थे? काशी, पाटलिपुत्र, उज्जैन या फिर श्रवण बेलगोला। कहाँ पर उन्होंने अपने अंतिम दिन गुजारे थे चंद्रगुप्त मौर्य ने? तो ऑप्शन डी श्रवण बेलगोला में जो है वो इन्होंने यहाँ पर अपने अंतिम दिन गुजारे थे। मैसूर में ये पड़ता है, मैसूर में ये पड़ता है श्रवण बेल गोला जो है वो मैसूर में पड़ता है। यहाँ पर जो है वो इन्होंने अपने क्या किए थे, अंतिम दिन जो है वो गुजारे थे। अगला प्रश्न है मोस्ट इंपॉर्टेंट क्वेश्चन, चंद्रगुप्त मौर्य का पुत्र कौन था? चंद्रगुप्त मौर्य का बेटा कौन था? बिंदुसार था, चंद्रगुप्त द्वितीय था, अशोक था और बिंबिसार था। ये क्वेश्चन आपके स्टैटिक जीके के बेसिकली रहते हैं क्योंकि फिक्स क्वेश्चन है, रिपीटेड क्वेश्चन आपके एग्जाम में ये पूछे जाते हैं। चंद्रगुप्त मौर्य का बेटा कौन था? बिंदुसार था। ऑप्शन ए, जिन्होंने भी आंसर ऑप्शन ए दिया है वो बिल्कुल सही आंसर यहाँ पर जा रहे हैं। क्वेश्चन नंबर थर्टी टू रहेगा, बिंदुसार का पुत्र कौन था? तो देखिए चंद्रगुप्त का बेटा कौन था? बिंदु बिंदुसार थे, आपको यहाँ पर बता दिया। अब आगे पूछा है बिंदुसार का बेटा कौन था? तो बिंदुसार का बेटा कौन सा था? तो बिंदुसार का बेटा था सम्राट अशोक, जिसको हम जानते हैं। ऑप्शन ए जो है इस क्वेश्चन का बिल्कुल सही आंसर रहेगा। रिपीटेड क्वेश्चन है। मौर्य अशोक जो है वो मौर्य राजवंश का काफी महान शासक जो हुआ था और ये बिंदुसार का क्या था? पुत्र था। और चंद्रगुप्त मौर्य का क्या हुआ? ये पोता हुआ। अगला क्वेश्चन, बिंदुसार के शासक के दौरान अशांति कहाँ पर फैलाई गई थी? अशांति कहाँ पर थी? उज्जैनी में, पुष्कलावती में, तक्षशिला में या फिर राजगृह में? तो चार ऑप्शन दिए गए हैं, इसका आंसर आप यहाँ पर बताएं। बिंदुसार के शासन के दौरान कहाँ पर अशांति फैली थी? तो ये फैली थी कहाँ पर? तक्षशिला में। कहाँ पर फैली थी? तक्षशिला में, क्योंकि यहाँ पर एक विद्रोह हुआ था, उसके कारण जो है वो यहाँ पर जो है वो अशांति फैल गई थी। अगला प्रश्न है, निम्नलिखित में से वह कौन सा वह व्यक्ति कौन है जिसका नाम देवा नाम प्रियदर्शनी था? मोस्ट इंपॉर्टेंट क्वेश्चन, ये भी रिपीटेड क्वेश्चन आपके एग्जाम में पूछा जाता है। देवा नाम प्रियदर्शनी के नाम से किसे जान किसे जाना जाता है? तो राजा अशोक को, सम्राट अशोक को जो है वो किसके नाम से जानते हैं हम? देवानाम प्रियदर्शनी के नाम से जानते हैं। तो ऑप्शन ए जो है वो इस क्वेश्चन का बिल्कुल सही आंसर रहेगा। अगला प्रश्न, इंडिका पुस्तक किसके द्वारा लिखी गई है? अभी हमारे सिर्फ 35 क्वेश्चन चले हैं, टोटल 100 क्वेश्चन की सीरीज हमारी रहेगी। ज्यादा <clears throat> हमारी जानकारी के लिए टेस्ट सीरीज आप परचेज कर सकते हैं W W dot Vijaypath Education dot com के ऊपर जाकर। इंडिका पुस्तक किसने लिखी थी, ये क्वेश्चन भी आपके एग्जाम में पूछा जाता है। किसने लिखी थी जल्दी से आप बताएं। ऑप्शन ए जो है वो आई तिसंग है, फिर मैगस्थनीज है, फाहियान है, हैनसांग है। कौन सा राइट आंसर आपका रहेगा? तो ये लिखी किसके गई थी? मैगस्थनीज के द्वारा ये बुक इंडिका जो है वो लिखी गई थी। अगला क्वेश्चन है, अशोक ने किस बौद्ध भिक्षु से प्रभावित होकर बौद्ध धर्म अपनाया था? तो ये आपको पता होना चाहिए। पहले हमने जैन धर्म अपनाने की बात की, अब अशोक ने क्या अपना लिया था? बौद्ध धर्म अपना लिया था। अब अशोक को मिला था एक बौद्ध साधु और उन्हीं के बातों से प्रभावित होकर उन्होंने अपना धर्म क्या अपना लिया? बौद्ध धर्म अपना लिया। तो कौन से साधु उनको मिले थे? विष्णुगुप्त, उपगुप्त, ब्रह्मगुप्त या फिर बृहदस्त्र। तो कौन से मिले थे? उपगुप्त जो है वो उनको एक बौद्ध साधु मिले थे, ऑप्शन बी। उपगुप्त एक बौद्ध साधु मिले थे जिन्हों जिसके बाद अशोक ने अपना धर्म क्या कर लिया? बौद्ध धर्म अपना लिया। तो ऑप्शन बी जिन्होंने भी आंसर दिया है वो बिल्कुल सही आंसर उनका रहेगा। अगला क्वेश्चन है, सूफी आदेशों को किस नाम से जाना जा गया था? थोड़ा सा अप लेवल का क्वेश्चन डाला गया है, चिश्ती, औलिया, सिलसिला या फिर शुक्रवर्दी। तो किस नाम से जानते थे सूफी आदेश? जो सूफी आदेश थे उनका अन्य नाम क्या था? तो उनका अन्य नाम क्या था? सिलसिला। ऑप्शन सी जो है वो इसका बिल्कुल सही आंसर रहेगा। अगला मोस्ट इंपोर्टेंट क्वेश्चन, अमीर खुसरो एक संगीत, एक संगीतज्ञ था और इसके साथ साथ और क्या था? क्या वो सूफी संत था, फारसी और हिंदी का लेखक और विज्ञान था, इतिहासकार था, या फिर ये सभी में निपुण था? तो कौन सा इसका राइट आंसर रहेगा? जल्दी से आप कमेंट करें। अमीर खुसरो जो है वो एक फारसी और हिंदी का एक लेखक भी था, सूफी संत भी था, इतिहासकार भी था, इसलिए ऑप्शन डी जो है वो इस क्वेश्चन का क्या रहेगा? राइट आंसर। ऑप्शन डी जिन्होंने भी आंसर दिया है वो बिल्कुल सही आंसर उनका रहेगा। तो जो भी स्टूडेंट हमारे साथ जुड़े हैं एक बार वीडियो को लाइक आप जरूर कर दें। अगला प्रश्न है, निम्नलिखित में से किसे तोता ए हिंद के नाम से जाना जाता है? मोस्ट इंपोर्टेंट क्वेश्चन आपके लिए, तोता ए हिंद के नाम से हम किसे जानते हैं? जियाउद्दीन बर्नी को, रहीम खान खाना को, अमीर खुसरो को या फिर मलिक मोहम्मद जायसी को। जल्दी से अपना आंसर आप यहां पर कमेंट करें। तोता ए हिंद के नाम की उपाधि किसको मिली थी? ऑप्शन सी अमीर खुसरो को जो है वो क्या कहा जाता था? तोता ए हिंद के नाम से जाना जाता था। और जल्दी से एक आंसर आप यहां पर कमेंट करें कि अमीर खुसरो जो है वो किसके दरबार, किसके दरबार में एक प्रमुख कवि थे, किसके दरबार के ये कवि थे जहां पर ये अपनी कविताएं सुनाते थे। और इनको जो है वो सितार और तबले का जो है वो आविष्कारक भी माना जाता है। ये चीज़ भी आप ध्यान रखें, अमीर खुसरो को जो है वो तबले और सितार का आविष्कारक माना जाता है। तो जिन्होंने भी आंसर यहाँ पर अलाउद्दीन खिलजी दिया है, अलाउद्दीन खिलजी के दरबार में ये कवि थे, वो बिल्कुल सही आंसर रहेगा। अगला क्वेश्चन है, हम्पी के स्मारक के समूह का निर्माण किसने किया था? तो हम्पी में जो है वो कुछ स्मारक स्मारक हैं। और आपको पता होना चाहिए कि हम्पी का चित्र जो है वो नए करेंसी में पचास रुपए के नोट के पीछे जो है वो हम्पी का चित्र दिया गया है। हम्पी के स्मारक का समूह का निर्माण किसके द्वारा किया गया था? तो ऑप्शन ए हरिहर बुक्का है, फिर उसके बाद आपके पास उड्डयन और शिशुनाग है, देवबर्मन बैन्य है, मारावर्मन और सिरमारा है। तो ऑप्शन ए हरिहर और बुक्का जो है वो इन्होंने क्या किया था, हम्पी के स्मारकों के समूह का निर्माण किया था, इसलिए ऑप्शन ए जो है वो इस क्वेश्चन का राइट आंसर रहेगा। नॉन स्टॉप आपकी जीके की क्लास यहाँ पर आपके लिए रहेगी। अगला क्वेश्चन 41 क्वेश्चन आपके लिए है, तालीकोटा की प्रसिद्ध लड़ाई कब हुई थी? 1565 में, 1575 में, 1585 में, 1570 में। तालीकोटा की लड़ाई, प्रसिद्ध लड़ाई किस वर्ष हुई थी? तो ऑप्शन ए 1565 में जो है वो यहाँ पर तालीकोटा का प्रसिद्ध युद्ध जो है वो हुआ था। अगला प्रश्न जल्दी से, दिल्ली की जामा मस्जिद किस सदी में बनाई गई थी? ज्यादातर क्वेश्चन आपसे पूछ से पूछा जाता है जामा मस्जिद कहाँ पर है। यहाँ पर थोड़ा सा एक एडवांस लेवल का क्वेश्चन फिर से आपके लिए यहाँ पर मैंने डाला है, किस सदी में बनाई गई थी? पंद्रह, सोलह, सत्रह या अठारह, कौन सी सदी में ये बनी थी? तो जामा मस्जिद बनी थी सतारवीं शताब्दी में। ऑप्शन सी जिनका भी राइट आंसर है यहाँ पर वो अगले क्वेश्चन को एक बार जल्दी से यहाँ पर हिट करें। ताजमहल के वास्तुकार कौन है? एक शीट आपको लेनी है, वहां पर आपको अपने आंसर क्वेश्चन नंबर के साथ आंसर आपको टिक करते चलना है। लास्ट में चेक करना है कि हंड्रेड में से कितने क्वेश्चन जो है वो आपके बिल्कुल सही यहाँ पर जाते हैं। ताजमहल के वास्तुकार कौन थे? जल्दी से Ustad Ahmad Lahori, Norman Foster, Henry Irwin या फिर उस्ताद घनी कुतुबुद्दीन, कौन सा इसका राइट आंसर रहेगा? तो ताजमहल का निर्माण जो है वो शाहजहां ने अपनी पत्नी मुमताज की याद में जो है वो करवाया था और इसके वास्तुकार, इसका जो डिजाइन रखा था ये रखा ये रखा था उस्ताद अहमद लाहौरी के द्वारा। तो ऑप्शन ए जिन्होंने भी आंसर दिया है वो बिल्कुल सही है। और ताजमहल जो है ये आगरा, आगरा में स्थित है। और कहाँ पर ये स्थित है, दिल्ली में या फिर यूपी में? तो ज़्यादातर बच्चे कई बार क्या करते हैं, दिल्ली को टिक कर देते हैं, लेकिन ध्यान में रखना ताजमहल दिल्ली में नहीं है, ताजमहल आगरा में है। और आगरा कहाँ पे पड़ता है, दिल्ली में पड़ता है। ये चीज़ आप यहाँ पर ध्यान रखें। अगला प्रश्न है, लाल किले का निर्माण किसके द्वारा कराया गया था? हुमायूं, अकबर, शाहजहां या फिर औरंगजेब? ये आपको पता होना चाहिए क्योंकि ये हमारे स्टैटिक जीके के भी क्वेश्चन यहाँ पर रहते, रहते हैं हिस्ट्री में। फिक्स क्वेश्चन है, रिपीटेड क्वेश्चन है। लाल किले का निर्माण जो हमारा दिल्ली में है किसने करवाया था? तो इसका निर्माण भी किसके द्वारा किया गया है, शाहजहां के द्वारा ही इसका निर्माण किया गया है। अगला प्रश्न है आपके पास, ताजमहल के वास्तुकार कौन थे? तो ये तो हमारा क्वेश्चन रिपीट हुआ है, उस्ताद अहमद लाहौरी, ये आपको पता है, ऑप्शन ए। अगला प्रश्न 46 क्वेश्चन की बात करते हैं, निम्नलिखित में से किस मुगल शासक ने संगीत और नृत्य पर प्रतिबंध लगाया था? ऐसा कौन सा मुगल शासक था? देखिए ध्यान से देखिए, मुगल शासक की बात कर रहे हैं जिसने डांस करने पर और म्यूजिक के ऊपर क्या कर दिया था, बैन लगा दिया था। कौन सा ऐसा शासक था? बाबर, हुमायूं, औरंगजेब और जहांगीर। कौन सा एक शासक था जिसने क्या किया, जिसने नृत्य और संगीत के ऊपर प्रतिबंध लगा दिया? तो वो कौन सा था? वो था औरंगजेब। ऑप्शन सी इसका क्या रहेगा, बिल्कुल सही आंसर रहेगा। अगला प्रश्न, भारत में बीबी का मकबरा कहाँ पर स्थित है? फतेहपुर सीकरी, औरंगाबाद, हैदराबाद या फिर जौनपुर। फोर्टी सेवंथ क्वेश्चन हमारा ये जीके का चला है। एक बार कमेंट करके आप जरूर बताएँ कितने क्वेश्चन आपने यहाँ पर अभी तक एक्यूरेट किए हैं। तो बीबी का मकबरा जो है वो कहाँ पर स्थित है? ये स्थित है औरंगाबाद में। औरंगाबाद, महाराष्ट्र औरंगाबाद में आपका स्थित है। और आई थिंक शायद आपका औरंगाबाद एक एआरओ भी आपका रहता है Army का। अगला प्रश्न है आपके पास, किस भारतीय राज्य पर कब्जा करने के लिए राज्य अपहरण नीति को नहीं अपनाया गया था? तो ऐसा कौन सा भारतीय, किस भारतीय राज्य पर, मतलब कि पुराने टाइम में क्या किया गया था कि राज्य अपहरण नीति को नहीं अपनाया गया था, किसके लिए? ताकि किसी भारतीय राज्य पर कब्जा ना किया जा सके, सॉरी कब्जा किया जा सके। किस भारतीय राज्य पर कब्जा करने के लिए ये अपनीति नहीं अपनाई गई थी? सतारा, नागपुर, झांसी या फिर पंजाब, कौन सी ऐसा ये था? तो ये दूसरे आंग्ल सिख युद्ध में, दूसरा आंग्ल सिख युद्ध 1848 से अठारह सौ उनचास के बीच हुआ था और एक सिख युद्ध था, आंग्ल सिख युद्ध था। इसमें जो है वो राज्य अपहरण नीति के अकॉर्डिंग पंजाब पर कब्जा नहीं किया गया था। ये चीज आपको ध्यान में रखना है, पंजाब पर कब्जा नहीं किया गया था। तो राइट आंसर क्या रहेगा इसका? ऑप्शन डी पंजाब इसका राइट आंसर रहेगा। अगला प्रश्न है, टेलीग्राफ लाइन सबसे पहले कहां से कहां तक बिछाई गई थी? तो टेलीग्राफ लाइन की बात यहां पर की जा रही है। अठारह सौ तिरपन में सबसे पहले भारत में जो है वो टेलीग्राफ की लाइन बिछाई गई थी और लॉर्ड डलहौजी के द्वारा ये लगभग जितने भी हमारे टेलीफोन है, टेलीग्राम है, उसके बाद रेलवे लाइन है, इन सभी के काम किए गए थे। तो टेलीग्राफ की पहली लाइन कहाँ से कहाँ बिछाई गई थी? ऑप्शन दिए गए हैं कलकत्ता से आगरा, आगरा से जयपुर, दिल्ली से शिमला, कलकत्ता से रानीगंज। तो ऑप्शन ए जिन्होंने भी आंसर दिया है कोलकाता से आगरा जो है वो इसका क्या रहेगा, राइट आंसर रहेगा। तो पचासवां क्वेश्चन आपके पास आ गया है, भारत का पहला भारतीय गवर्नर जनरल कौन सा था? जल्दी से अपना आंसर यहां पर कमेंट करें, भारत का पहला भारतीय गवर्नर जनरल कौन सा था?
B R Ambedkar, C Rajagopalachari, Rajendra Prasad या फिर एस राधाकृष्णन। तो इसका क्या राइट आंसर रहेगा? ऑप्शन बी। ज़्यादा कंफ्यूजिंग क्वेश्चन नहीं है, क्योंकि ये सभी जो हैं बी आर अंबेडकर, राजेंद्र प्रसाद और राधाकृष्णन, ये राष्ट्रपति, प्रधानमंत्री और किसी मंत्री पद की पोजीशन में रहे थे और राजगोपालाचारी जो हैं ये भारत के पहले क्या रहे थे? भारतीय गवर्नर, ये भारतीय गवर्नर जनरल रहे थे। तो ऑप्शन बी, जिन्होंने भी, जो भी स्टूडेंट हमारे साथ जुड़े हैं, ऑप्शन बी जो है वो इसका बिल्कुल सही आंसर रहेगा। एक बार वीडियो को लाइक आप ज़रूर कर दें, क्योंकि हमें भी मोटिवेशन उसी से ही यहाँ पर मिलती है। स्वतंत्र भारत का पहला गवर्नर जनरल कौन था? तो ये बिल्कुल आपका राइट क्वेश्चन यहाँ पर बना है, क्योंकि यहाँ पर देखिए पिछले क्वेश्चन को थोड़ा सा ध्यान से आप नोटिस करें। मैं पिछला क्वेश्चन लगा देता हूं। यहाँ पर भारत बोला गया है, ना कि स्वतंत्र भारत। यहाँ पर ध्यान दें, भारत का पहला भारतीय गवर्नर जनरल कौन था? तो सी राजगोपालाचारी। यहाँ पर बोला गया है स्वतंत्र भारत का, तो एक ही वर्ड यहाँ पर ऐड किया गया है, स्वतंत्र भारत। तो इसी चीज से आपका क्या हो जाएगा, पूरा का पूरा ऑप्शन जो है वो क्या आंसर आपका चेंज हो जाएगा। तो स्वतंत्र भारत के, स्वतंत्र भारत के पहले गवर्नर जनरल कौन थे? यहाँ पर जब बात की जा रही है तो स्वतंत्र भारत का पहला, यानी कि पूरे इंडिया की बात की जा रही है, ना कि एक ऐसे पर्सन की जो इंडियन है। यहाँ पर जो पहला गवर्नर था वो कौन था? लॉर्ड माउंटबेटन था, लॉर्ड माउंटबेटन। जैसे कि अब मैं एक इस क्वेश्चन को समझाने के लिए आपको बताता हूँ, जैसे कि अगर मैं आरबीआई की बात करता हूँ, ठीक है जी, अब आरबीआई के गवर्नर की बात करता हूँ कि पहला गवर्नर कौन था, तो पहला गवर्नर था सर ओसबोर्न स्मिथ। कौन था? था ओसबोर्न स्मिथ। लेकिन आरबीआई का पहला भारतीय गवर्नर कौन था? तो भारतीय गवर्नर कौन सा था, उनका नाम क्या था? सॉरी मैं ही यहां पर भूल गया, भारतीय गवर्नर कौन था, आप एक बार चेक कर लें। तो मेरा समझाने का मेन मोटिव क्या है कि आरबीआई का जो गवर्नर था वो पहले नंबर पे कौन से थे? सर और ओसबोर्न स्मिथ। लेकिन जब भारतीय की बात की गई तो उसके लिए आपका आंसर क्या हो जाएगा, चेंज हो जाएगा। तो यहाँ पे स्वतंत्र भारत का पहला गवर्नर था लॉर्ड माउंटबेटन, और उसके बाद गवर्नर कौन आया? उसके बाद गवर्नर आया राजगोपालाचारी, जो कि दूसरे नंबर के गवर्नर थे। लेकिन अगर मैं भारत के भारतीय पर्सन की बात करूं तो उसमें वो पहले नंबर के गवर्नर थे। I hope आपको क्वेश्चन समझ में आया है। तो ऑप्शन सी जिनका है वो बिल्कुल सही आंसर है उनका। अगला प्रश्न, भारत का अंतिम गवर्नर जनरल कौन था? इस टॉपिक को एक बार बिल्कुल ध्यान से आप बुक, बुक से जो है वो अंडरस्टैंड करें, क्योंकि यहाँ पर छोटी सी भी आपकी गलती जो है वो पूरा आपका एक क्वेश्चन गलत करवा सकती है। स्वतंत्र भारत का अंतिम गवर्नर जनरल कौन था, ये आपसे पूछा गया है। ऑप्शन दिए गए हैं sir Cripps, Lord Mountbatten, C Rajagopalachari या सर एटली। तो भारत का अंतिम गवर्नर जनरल कौन था? सी राजगोपालाचारी, क्योंकि ये हमारे पहले भारतीय पहले भारतीय गवर्नर जनरल थे और इसके बाद ये पोस्ट ही क्या कर दी गई, खत्म कर दी गई, ये पोस्ट ही नहीं रखी गई। तो पहले भी यही थे और अंतिम भी यही थे, तो इसलिए जो है वो सी राजगोपालाचारी ऑप्शन सी इसका राइट आंसर यहाँ पर रहेगा। 21 जून 1948 से लेके 26 जनवरी 1950 तक इन्होंने जो है वो ये पोस्ट संभाली थी। ये भारत के पहले और अंतिम गवर्नर जनरल बने थे। अगला क्वेश्चन है, रामकृष्ण मिशन की स्थापना किसके द्वारा की गई? ये क्वेश्चन भी आपसे बार-बार एग्जाम में पूछा जाता है। एसके की बुक में आपके मल्टीपल प्रैक्टिस सेट में ये क्वेश्चन पूछा गया है। विवेकानंद, रामाकृष्णा, एम जी रेनाडे, केशवनंद, केशव चंद्र सेन। तो को किसने जो है वो रामकृष्ण मिशन की स्थापना की थी? तो विवेकानंद के द्वारा जो है वो किसकी स्थापना की गई थी? रामकृष्ण मिशन की स्थापना की गई थी। अगला प्रश्न है, अंग्रेजों ने भारत में अंग्रेजी को शिक्षा का माध्यम कब बनाया था? 1813 में, 1833, 1835, 1844। तो अंग्रेजों ने भारत में अंग्रेजी को शिक्षा का माध्यम कब बनाया था? यानी कि इंग्लिश को क्या कर दिया, एजुकेशन पॉलिसी में उन्होंने ऐड ऑन कर दिया। कब उसको उसका माध्यम बनाया गया? तो 1835 में। ऑप्शन सी क्या रहेगा इस क्वेश्चन का राइट आंसर रहेगा। और भारत में अंग्रेजी को अंग्रेजी को शिक्षा का माध्यम बनाने के लिए जो है वो लॉर्ड मेकाले का एक महत्वपूर्ण योगदान रहा था। अगला क्वेश्चन है, अलीगढ़ आंदोलन का संस्थापक कौन था? इंपॉर्टेंट क्वेश्चन है ये। अलीगढ़ आंदोलन का संस्थापक कौन था? सर आगा खां, मौलाना आफ्ताब हुसैन, अगला है मौला, मौलाना शिबली या फिर सैयद अहमद खां। क्या इसका राइट आंसर रहेगा? तो अलीगढ़ आंदोलन का संस्थापक कौन था? Sir Syed Ahmad Khan, option D. जिन्होंने भी आंसर किया है वो बिल्कुल सही आंसर रहेगा। अगला प्रश्न है 56 क्वेश्चन, इंपॉर्टेंट क्वेश्चन, रिपीटेड क्वेश्चन, बार बार एग्जाम में आने वाला प्रश्न। प्रार्थना समाज का संस्थापक कौन था? प्रार्थना समाज का संस्थापक कौन था? जल्दी से अपना आंसर यहाँ पर आप कमेंट करें। प्रार्थना समाज रामकृष्ण परमहंस, स्वामी विवेकानंद, आत्माराम पांडुरंग या फिर दयानंद सरस्वती। तो जब भी हम स्कूल में जाते हैं तो क्या करते हैं? प्रार्थना करते हैं। मॉर्निंग असेंबली में क्या की जाती है? प्रार्थना की जाती है। प्रार्थना, प्रार्थना जो है वो किससे जुड़ती है? प्रार्थना जो है वो हमारी अंतरात्मा के साथ जुड़ती है। तो आत्मा से क्या हो जाएगा? आत्माराम पांडुरंग, ऑप्शन सी इस क्वेश्चन का राइट आंसर रहेगा। अगला प्रश्न है, राजा राम मोहन राय ने किसके विरुद्ध एक ऐतिहासिक आंदोलन का आयोजन किया था? जाति प्रथा, सती प्रथा, समाज में महिलाओं की अप, अपमानजनक स्थिति, व्यर्थ के धार्मिक अनुष्ठानों का पालन। तो किसके द्वारा ही किया गया था? राजा राम मोहन राय ने किसके विरुद्ध एक आंदोलन जो है वो आयोजित किया था? तो राजा राम मोहन का आंदोलन जो था वो किसके रिलेटेड था? सती प्रथा। मोस्ट इंपोर्टेंट क्वेश्चन एग्जाम में आपका पूछा जाता है, ऑप्शन बी इसका राइट आंसर है रहेगा। अगला प्रश्न, the Indian war of independence नामक पुस्तक किसके द्वारा लिखी गई है? The Indian war of independence ये लिखी गई थी किसके द्वारा? कृष्ण वर्मा, मैडम कामा, बीजी तिलक या फिर बी डी सावरकर।
तो लिखी गई थी option D, B D Savarkar. Option D इस क्वेश्चन का क्या रहेगा? बिल्कुल सही आंसर रहेगा। अगला प्रश्न नारों से रिलेटेड आपका प्रश्न रहेगा, किसने कहा था स्वाद का वास्तविक स्थान जिह्वा नहीं बल्कि मन है? यानी कि स्वाद लेने के लिए जिह्वा नहीं होनी चाहिए बल्कि मन होना चाहिए। अगर मन अच्छा है तो सब कुछ अच्छा है। किसने कहा था? अरविंद घोष, महात्मा गांधी, बाल गंगाधर तिलक या फिर स्वामी विवेकानंद जी ने। किसने कहा था कि स्वाद लेने के लिए जिह्वा का होना जरूरी नहीं है बल्कि मन ही जरूरी है? तो कौन कह सकते हैं? सिर्फ और सिर्फ कह सकते हैं महात्मा गांधी जी। तो ऑप्शन बी क्या रहेगा इस क्वेश्चन का राइट आंसर रहेगा। अगला प्रश्न है, ये विचार किसने कहा था? साधन ही उद्देश्यों को औचित्य बनाते हैं। किस, किसके द्वारा ये कहा गया है? साधन ही उद्देश्यों का औचित्य बनाते हैं। कौटिल्य, राजा राम मोहन राय, स्वामी दयानंद सरस्वती या फिर महात्मा गांधी। तो इसका भी राइट आंसर क्या रहेगा? ऑप्शन डी महात्मा गांधी इस क्वेश्चन का भी राइट आंसर रहेगा। तो लास्ट के हमारे 40 क्वेश्चन बचे हैं। अगला क्वेश्चन जल्दी से 61 क्वेश्चन हमारा रहेगा, किसने कहा था सत्य परम तत्व है और वही क्या है? ईश्वर है। किसके द्वारा कहा गया था? स्वामी विवेकानंद, रविंद्रनाथ टैगोर, उसके बाद गांधी और उसके बाद है राधा कृष्ण। तो ये सेंटेंस भी किसके द्वारा कहा गया था? सत्य, सत्य परम तत्व है। सत्य और अहिंसा किसके दो मुख्य पहलू थे? तो मोहनचंद करमचंद गांधी के जो हैं वो ये मुख्य पहलू थे, इसलिए ऑप्शन सी क्या रहेगा इस क्वेश्चन का भी राइट आंसर रहेगा। गांधी जी का मूल मंत्र ही क्या था? सत्य और अहिंसा, इसके लिए ऑप्शन सी इसका राइट आंसर रहेगा। अगला 62 क्वेश्चन, भारतीय बिस्मार्क के रूप में किसे कहा जाता है, किसे जाना जाता है? सरदार वल्लभ भाई पटेल, सुभाष चंद्र बोस, भगत सिंह या फिर बाल गंगाधर तिलक। जल्दी से आंसर अपना कमेंट करें। भारतीय बिस्मार्क के रूप में हम किसे जानते हैं? तो जिन्होंने भी आंसर वल्लभ भाई पटेल यहाँ पर दिया है, सरदार वल्लभ भाई पटेल, ऑप्शन ए उनका आंसर बिल्कुल सही है। आप जीके की शीट के ऊपर जो है वो अपने आंसर यहाँ पर लिखते चलें, कौन-कौन से आपके क्वेश्चन गलत हुए, कौन-कौन से सही हुए। लास्ट में स्कोर डिस्कस आप जरूर करें। भारत में राष्ट्रीय आय का आंकलन सबसे पहले किसने किया था? आपके लिए ही फायदेमंद ये रहेगा क्योंकि ये आपकी एक हिट एंड ट्रायल की बात होती है। यहाँ पर ज़्यादा आपको सोचना नहीं है, जो चीज़ आपके डायरेक्ट दिमाग में हिट है उसका आपको आंसर बताना है और चेक करना है कि 100 में से आपकी तैयारी कितनी है, क्योंकि आपको कोई ना कोई एग्जाम तो देना ही है। एक पर्टिकुलर एग्जाम के लिए आपका जीके नहीं है, मल्टीपल एग्जाम के लिए आपका जीके रहता है, इसलिए आप शीट आप ज़रूर लगाएं, उसमें अपना स्कोर आप ज़रूर चेक करें। क्या इसका राइट आंसर रहेगा? भारतीय आय सॉरी, भारत में राष्ट्रीय आय का आंकलन सबसे पहले किसने किया था? तो कौन सा राइट आंसर रहेगा इसका? सबसे पहले किया था दादा भाई नौरोजी के द्वारा। ऑप्शन बी जिन्होंने आंसर किया वो बिल्कुल सही आंसर उनका रहेगा। अगला प्रश्न है, ब्रिटिश संसद का सदस्य बनने वाला पहला भारतीय कौन सा था? तो ब्रिटिश संसद में भारत के द्वारा एक सदस्य जो है वो बना था और पहला भारतीय वो कौन सा था? कौन सा था? बंकिम चंद्र चटर्जी, डब्ल्यू सी बनर्जी, दादा भाई नौरोजी या फिर इनमें से कोई नहीं। तो वो कौन से थे पहले भारतीय जो ब्रिटिश संसद के सदस्य बने थे? उनका नाम था दादा भाई नौरोजी। दादा भाई नौरोजी जो है वो उन्होंने सबसे पहले राष्ट्रीय आय का भी आंकलन किया था और उसके बाद उन्होंने ब्रिटिश संसद में एज अ मेंबर में उन्होंने भाग लिया था। अगला क्वेश्चन है, भारत से ब्रिटेन की ओर संपत्ति के अवहन यानी कि ड्रेन ऑफ वेल्थ का सिद्धांत किसने प्रतिपादित किया था? इस क्वेश्चन का आप आंसर करें, क्या राइट आंसर इसका रहेगा? तो भारत से ब्रिटेन की ओर, ठीक है जी, तो ये किसके द्वारा किया गया था? ड्रेन ऑफ वेल्थ। अब इसका मतलब क्या है, ये सिद्धांत किसके द्वारा किया गया था? देखिए ये सिद्धांत क्या है, इस सिद्धांत का मतलब है कि आपने सीखा भारत से और उसका काम किया किसी और कंट्री से, उसको कहा जाता है ब्रेन ड्रेन या ड्रेन ऑफ वेल्थ। यानी कि आपने सारी की सारी टेक्नोलॉजी कहाँ से सीखी? बाहर से सीखी। जैसे हम क्या कहते हैं, अमेरिका में चले गए, पढ़ाई कम कहाँ से की? अमेरिका से की। डॉक्टरी कहाँ से सीखी? अमेरिका से सीखी। लॉ कहाँ से सीखा? साउथ अफ्रीका से सीखा। लेकिन काम किस देश के लिए किया? काम हमने किया इंडिया के लिए। वैसे यहाँ पर भी होता है, पढ़ाई हम कहाँ करते हैं? इंडिया, इंडिया में करते हैं, सारी चीज़ें इंडिया से सीखते हैं, लेकिन बाहर बाद में कहाँ चले जाते हैं? किसी अनदर कंट्री में चले जाते हैं, दुबई में चले गए, कुवैत में चले गए। करने तो हम नौकरी जाते हैं, लेकिन टैलेंट स्किल कहाँ से सीखा? इंडिया से सीखा। लेकिन वो टैलेंट और स्किल किस देश को हमने दे दिया, किस देश के लिए यूज करें, अनदर कंट्री के लिए। तो ये सिद्धांत किसके द्वारा दिया गया था? दादा भाई नौरोजी के द्वारा। ऑप्शन बी इसका राइट आंसर रहेगा। अगला प्रश्न, ब्रिटिश साम्राज्यवाद के दौरान भारत का आर्थिक अपवाह का सिद्धांत किसने प्रस्तुत किया था? तो ये प्रस्तुत किया गया था दादा भाई नौरोजी के द्वारा। ऑप्शन बी इसका भी राइट आंसर रहेगा। अगला प्रश्न मोस्ट इंपॉर्टेंट, महात्मा गांधी को कहा गया था अर्धनंगन फकीर, ये किसने कहा था? विंस्टन चर्चिल ने, Lord Mountbatten, Lord Wavell, Lord Linlithgow. तो किसके द्वारा ये कहा गया था? इंपॉर्टेंट क्वेश्चन है। अर्धनंगन फकीर जो है ये कहा गया था विंस्टन चर्चिल के द्वारा। ऑप्शन ए जो है वो इस क्वेश्चन का क्या रहेगा? राइट आंसर रहेगा। अगला प्रश्न, करेंगे या मरेंगे, गांधी जी ने राष्ट्र को ये मंत्र किस जन आंदोलन पर ये दिया था?
करो या मरो का नारा जो है वो एक महात्मा गांधी जी ने एक नारा दिया था, लेकिन ये किस आंदोलन में दिया था? रॉलेट सत्याग्रह में, नमक सत्याग्रह में, भारत छोड़ो आंदोलन या फिर असहयोग आंदोलन में, किसमें ये दिया गया था? मोस्ट इंपोर्टेंट क्वेश्चन है, 1942 में ये आपका आंदोलन किया गया था। और ये आंदोलन कौन सा था? ये आंदोलन था भारत छोड़ो आंदोलन। भारत छोड़ो आंदोलन 1942 में हुआ था। वहां पर गांधी जी ने करो या मरो का नारा जो है वो वहां पर दिया था, करो या मरो का नारा दिया था। अगला प्रश्न, करो या मारा, करो या नर, मरो का नारा किसके द्वारा दिया गया? तो रिपीटेड क्वेश्चन अभी मैंने आपको बता दिया, किसने दिया? महात्मा गांधी जी ने ये दिया था। सेवेंटी क्वेश्चन हमारा रहेगा, इंकलाब जिंदाबाद का नारा किसके द्वारा दिया गया? चंद्रशेखर आजाद, सुभाष चंद्र बोस, भगत सिंह या फिर इक-, इकलाब के द्वारा। ठीक है जी, जल्दी, इक, इकबाल के द्वारा। तो किसके द्वारा ये दिया गया था? आंसर आप अपना कमेंट करें। इंकलाब जिंदाबाद का नारा किसने दिया था? चंद्रशेखर आजाद, सुभाष चंद्र बोस, भगत सिंह या फिर इकबाल। तो इंकलाब जिंदाबाद का नारा दिया गया था भगत सिंह के द्वारा। ऑप्शन सी राइट आंसर इसका रहेगा। अगला प्रश्न, वेदों की ओर वापस लौटो या फिर वापस वेदों की ओर लौटो का नारा किसके द्वारा दिया गया? स्वामी विवेकानंद, दयानंद सरस्वती, अरविंद घोष या फिर राजा राममोहन राय। तो वेदों की ओर वापस लौटो किसके द्वारा ये नारा दिया गया था? आपको ध्यान में रखना है, इंपॉर्टेंट क्वेश्चन है, ट्रिक आप इसके लिए बना सकते हैं। वेद जो है वो किस भगवान के हाथ में होते हैं, किस माता के हाथ में होते हैं? तो सरस्वती माता के हाथ में क्या होते हैं? वेद होते हैं। इसलिए वेदों का नारा किसके द्वारा दिया गया था? स्वामी दयानंद सरस्वती। वेदों की ओर वापस लौटो ये नारा दिया गया था स्वामी दयानंद सरस्वती। ऑप्शन बी इसका राइट आंसर रहेगा। अगला क्वेश्चन है, भारतीय अशांति का जनक किसे कहा जाता है? जल्दी से इसका आंसर आप करें, भारतीय अशांति का जनक किसे कहा जाता है? तो ये जो है वो किसे कहा जाता है? लाला लाजपत राय, अरविंद घोष, बिपिन चंद्रपाल या फिर बाल गंगाधर तिलक। तो ऑप्शन डी इसका राइट आंसर रहेगा। भारतीय शांति का जनक किसे कहते हैं? बाल गंगाधर तिलक को कहा जाता है। अगला प्रश्न, फ्रंटियर गांधी के पद से कौन संबंधित है? यानी कि फ्रंटियर, फ्रंटियर गांधी के नाम से हम किसे जानते हैं? मोहनदास करमचंद गांधी को, अब्दुल वली खान को, अब्दुल गफ्फार खान या फिर लाला लाजपत राय। इंपॉर्टेंट क्वेश्चन है ये और आपको ध्यान में रखना है। फ्रंटियर गांधी को सीमांत गांधी के नाम से भी जाना जाता है और सीमांत गांधी किसे कहते हैं? ये कहते हैं खान अब्दुल गफ्फार खान को। ये किस लिए कहा जाता है? क्योंकि उन्होंने सविनय अवज्ञा आंदोलन के दौरान ये जो है वो इन्होंने एक सक्रिय अपनी भूमिका निभाई थी उस आंदोलन में, इसीलिए उन्हें आ, फ्रंटियर फ्रंटियर गांधी या फिर सीमांत गांधी के नाम से जाना जाता है और 1987 में 1987 में जो है वो इनको भारत रत्न से भी सम्मानित किया जा चुका था। अगला प्रश्न है, सीमांत गांधी किसका उपनाम था? तो अभी मैंने आपको बता दिया, फ्रंटियर गांधी और सीमांत गांधी यानी कि एक ही है, तो वो कौन है? खान अब्दुल गफ्फार खान। ऑप्शन ए इसका राइट आंसर रहेगा। अगला है, यंग इंडिया और हरिजन का संपादक कौन था? तो यंग इंडिया और हरिजन दो एक पत्रिकाएं जो हैं वो यहाँ पर निकली निकलती थी, मैगजीन, ये किसके द्वारा संपादित की जाती थी? तो क्या इसका राइट आंसर रहेगा? नेहरू, अंबेडकर, महात्मा गांधी या फिर सुभाष चंद्र बोस? तो ये किसके द्वारा लिखी गई थी? महात्मा गांधी जी के द्वारा ये लिखी गई थी। ऑप्शन सी जो है ये इसका राइट आंसर रहेगा। अगला प्रश्न है, उपन्यास नील दर्पण का अंग्रेजी में अनुवाद किसके द्वारा किया गया था? तो नील दर्पण एक जो है वो एक उपन्यास था, ये जो है वो दीन बंधु मित्र के द्वारा लिखी गई थी और इसका इंग्लिश में अनुवाद मधुसूदन दत्त ने किया था, यानी कि ऑप्शन बी जो है वो इस क्वेश्चन का राइट आंसर रहेगा। थोड़ा सा अप लेवल का क्वेश्चन ये डाला गया है। अगला प्रश्न है, ब्रिटिश इंडिगो बागान मालिकों के अत्याचारों का वर्णन करने वाला नाटक नील दर्पण किसने लिखा था? तो अभी मैंने आपको बता दिया। थोड़ा सा आप माइंड में चीज़ों को ध्यान में रखें, क्योंकि जो चीज़ अभी मैंने बताई है, कई बार क्वेश्चन, दो तीन क्वेश्चन ऐसे हमने रिपीट किए हैं कि उनका अगला क्वेश्चन जो है वो उसी पिछले क्वेश्चन से ही रिलेट करता है। तो अभी मैंने आपको बताया था नील दर्पण जो है वो किसने लिखी थी, दीन बंधु मित्र के द्वारा लिखी गई थी। तो ऑप्शन सी इस क्वेश्चन का राइट आंसर रहेगा। अगला 78 क्वेश्चन है, पूना समझौता महात्मा गांधी और किसके बीच हुआ था? अली जिन्ना, लॉर्ड इरविन, सुभाष चंद्र बोस या फिर डॉक्टर भीमराव अंबेडकर। तो किसके बीच में जो है ये समझौता हुआ था? पूना समझौता किसके किसके बीच में हुआ था? आपको ध्यान में रखना है, पूना समझौता 1932 में हुआ था, 1932 में हुआ था। और यहाँ पर यहाँ पर जो है वो गांधी जी ने हस्ताक्षर नहीं किए थे, बल्कि जो है वो गांधी जी ने अपने जो सहयोगी थे उनके हस्ताक्षर यहाँ पर करवाए गए थे। 24 सितंबर 1932 को इस समझौते में जो है वो दोनों तरफ से हस्ताक्षरित किए गए। एक थे महात्मा गांधी और दूसरे कौन थे? Doctor B R Ambedkar. तो यहाँ पर ये जाति से संबंधित जो है वो एक समझौता हुआ था, पूना समझौता। यहाँ पर विभिन्न वर्गों के लिए जो है वो निर्वाचन का समझौता यहाँ पर किया गया था। सामान्य वर्ग था, दलित वर्ग था, जिसमें सीटों को आरक्षित करने की व्यवस्था की गई थी। तो B R Ambedkar option D right answer रहेगा। अगला प्रश्न, भारतीय राष्ट्रीय कांग्रेस का पहला अंग्रेज अध्यक्ष कौन था? यहाँ पर ध्यान दें, पहला अंग्रेज अध्यक्ष की बात बोली गई है, ना कि पहले भारतीय अध्यक्ष की बात बोली गई है। भारतीय राष्ट्रीय कांग्रेस का पहला अंग्रेज अध्यक्ष कौन था? जॉर्ज यूले, विलियम या फिर ह्यूम या फिर हेनरी कॉटन। तो क्या इसका राइट आंसर रहेगा? तो इसका राइट आंसर रहेगा जॉर्ज यूले। जॉर्ज यूले जो थे ये भारतीय राष्ट्रीय कांग्रेस के पहले अंग्रेज़ अध्यक्ष थे। ध्यान में रखना है, अंग्रेज़ अध्यक्ष की बात यहाँ पर की गई है, तो ऑप्शन ए जो है वो इसका राइट आंसर रहेगा। अगला प्रश्न, फरवरी 1928 में भारत आने वाले साइमन कमीशन का बहिष्कार किया गया था। क्यों किया गया था? क्योंकि उसके सभी सदस्य अंग्रेज़ थे। उस समय अनेक राष्ट्रवादी नेता जो थे वो बंदी थे। उसके बाद है उनका अध्यक्ष सर जॉन साइमन काफी अलोकप्रिय हुआ था, या फिर मांटेग्यू चेम्सफोर्ड सुधार असफल हो गए थे। तो क्या इसका राइट आंसर यहाँ पर रहेगा? फरवरी 1928 में साइमन कमीशन का बहिष्कार किया गया था। क्योंकि, क्यों किया गया था? क्योंकि उसके सभी सदस्य कौन थे? अंग्रेज़ थे। कौन से सदस्य थे? अंग्रेज़ थे, इसलिए उसका बहिष्कार किया गया था। अगला प्रश्न है, भारत सेवक समाज की स्थापना किसने की थी? बाल गंगाधर तिलक, गोपाल कृष्ण गोखले, सुरेंद्र नाथ बनर्जी, दादा भाई नौरोजी। किसके द्वारा ये की गई थी? भारत सेवक समाज की स्थापना किसने की थी? भारत सेवक समाज की स्थापना किसने की थी? बाल गंगाधर तिलक, गोपाल कृष्ण गोखले, सुरेंद्र नाथ बनर्जी, दादा भाई नौरोजी। दादा भाई नौरोजी किसके द्वारा ये की गई थी? तो ऑप्शन बी गोपाल कृष्ण गोखले जो है इसका राइट आंसर रहेगा। ऑप्शन बी बिल्कुल सही आंसर यहाँ पर रहेगा। भारत सेवक समाज इसकी स्थापना जो है वो गोपाल कृष्ण गोखले ने पुणे महाराष्ट्र में 12 जून 1905 में की थी। कई बार क्वेश्चन में पूछ लिया जाता है। और इसको जो है भारत सेवक समाज, इसको जो है वो इंग्लिश में क्या कहा जाता है? Servants of India society, servants of India society के नाम से भी इसको जानते हैं। तो अगला प्रश्न है, देखिए फिर से क्वेश्चन हमारा रिपीट हुआ, सर्वेंट्स ऑफ इंडिया सोसाइटी के संस्थापक कौन थे? तो अभी मैंने आपको यहाँ पर बताया गोपाल कृष्ण गोखले, यानी कि ऑप्शन ए जो है वो इसका राइट आंसर रहेगा। 1905 में जो है इस सोसाइटी की स्थापना की गई थी। अगला प्रश्न है, निम्न में से कौन सा व्यक्ति इटली के एकीकृत, एकीकरण से संबंधित नहीं था? ऐसा कौन सा व्यक्ति था जो इटली के एकीकरण से संबंध नहीं रखता था? तो कौन सा था? मुसोलिनी। मुसोलिनी ऑप्शन सी जो है इस क्वेश्चन का क्या रहेगा हमारे पास, बिल्कुल सही आंसर रहेगा। तो अगला प्रश्न हमारे पास क्वेश्चन नंबर 84, द्वितीय विश्व युद्ध के दौरान जापान के किन शहरों में परमाणु बम गिराए गए थे? ये तो आपको क्वेश्चन आना ही चाहिए, इसमें तो ऑप्शन की भी आपको जरूरत नहीं पड़नी चाहिए। राइट आंसर क्या रहेगा? बिल्कुल सिंपल सा है, हिरोशिमा एवं नागासाकी, ऑप्शन डी। जिन्होंने भी आंसर यहाँ पर किया है तो बिल्कुल सही आंसर है। हिरोशिमा पर 6 अगस्त 1945 में बम गिराया गया था और ये उसके बाद नागासाकी में 9 अगस्त 1945 को यूएसए के द्वारा जो है वो परमाणु बम ये गिराए गए थे और ये दोनों शहर हिरोशिमा और नागासाकी ये कहाँ पर पड़ते हैं? जापान में पड़ते हैं। और किस युद्ध में गिराए गए थे? तो द्वितीय विश्व युद्ध में यहाँ पर गिराए गए थे। तो काफी ज्यादा क्वेश्चन बनते हैं, तो आप देख सकते हैं हिरोशिमा और नागासाकी कहाँ पर हैं? जापान में। दूसरा क्वेश्चन, किस विश्व युद्ध में ये बम गिराए गए थे? तो ये आ गया दूसरा विश्व युद्ध। दो क्वेश्चन हो गए। उसके बाद है किस डेट में फेंके गए थे? तो 6 अगस्त 1945 को हिरोशिमा में, और उसके तीन दिन बाद 9 अगस्त 1945 में। तीन क्वेश्चन हो गए। चौथा क्वेश्चन, किस के द्वारा ये बम फेंके गए थे? तो यूएसए के द्वारा फेंके गए थे। लगभग चार से पांच क्वेश्चन हमारे इसी फैक्ट से हमारे यहाँ पर बन के निकल के आए हैं। अगला प्रश्न है, भारत में डैश स्तरों में अदालतें होती हैं। भारत में कितने स्तरों की अदालतें जो हैं वो आई जाती हैं? कोर्ट कितने प्रकार के होते हैं? न्यायपालिका कितने प्रकार की होती है? तो भारत में लगभग जो है वो कितने प्रकार की हैं? तीन प्रकार की मुख्य रूप से अदालतें जो है वो मानी जाती हैं। सबसे छोटी है हमारी जिला, उसके बाद है हमारी स्टेट हाई कोर्ट, और उसके बाद आता है हमारे पास सुप्रीम कोर्ट। तो मुख्य रूप से तीन अदालतें मानी जाती हैं। और उससे नीचे की अगर बात करें, सबसे पहले केस जो है वो पंचायत में जाता है, उसके बाद एसडीएम कोर्ट में जाता है, फिर एसडीएम कोर्ट से सबसे पहले जो अदालत हमारी चलती है वो चलती है डिस्ट्रिक्ट कोर्ट, उसके बाद स्टेट कोर्ट जिसको हम हाई कोर्ट कहते हैं, और उसके बाद तीसरे नंबर पे आता है हमारे पास सुप्रीम कोर्ट। तो ऑप्शन बी इसका राइट आंसर रहेगा। अगला 86 क्वेश्चन है, कौन सा अनुच्छेद निर्वाचन आयोग से संबंध रखता है? यानी कि इलेक्शन कमीशन के साथ कौन सा आर्टिकल रिलेट करता है? 356, 360, 324 यानी कि और 352। इंपॉर्टेंट क्वेश्चन है आपके लिए। निर्वाचन आयोग से संबंधित कौन सा आर्टिकल है? 324, अनुच्छेद 324, आर्टिकल 324 जो है वो हमारा किससे रिलेट करता है? इलेक्शन कमीशन, निर्वाचन आयोग से संबंध रखता है। अगला प्रश्न 87, मुख्य चुनाव आयुक्त का कार्यकाल कितने समय का होता है? पांच, छह, पांच साल, छह साल, पांच साल या साठ साल की उम्र तक, छह साल या पैंसठ साल की उम्र तक। कौन सा इसका राइट आंसर रहेगा? अच्छा प्रश्न आपके पास दिया गया है। तो देखिए आपको बोला गया है कि मुख्य चुनाव आयुक्त का कार्यकाल कितने समय का होता है, तो वो तो होता है छह साल का, ये आपको बताना चाहिए। तो छह साल वाला ऑप्शन कौन सा है? बी और डी। अब उसके बाद उसमें उम्र साठ साल की नहीं है, उसमें उम्र कितने की है? पैंसठ साल की, इसलिए प्रेफर किसको करेंगे? ऑप्शन डी को हम यहाँ पर प्रेफर करेंगे। तो जिन्होंने भी आंसर ऑप्शन डी दिया है उनका क्या है, बिल्कुल सही आंसर यहाँ पर रहेगा। अगला प्रश्न है, भारत के प्रथम मुख्य निर्वाचन आयुक्त कौन थे? तो पहले इलेक्शन कमीशन हमारे कौन से रहे थे? जल्दी से अपना आंसर कमेंट करें। कौन से रहे थे? के we Sundaram, Sukumar Sen, G V Malvankar या फिर स्वामीनाथन। तो क्या इसका राइट आंसर रहेगा? VijayPath Education हमेशा आपकी एग्जाम की तैयारी के लिए आगे खड़ा रहता है और ये हमारे वन लाइनर नोट्स में भी आपको ये क्वेश्चन पहले ही पेज में आपको देखने को मिला होगा। अगर कोई भी स्टूडेंट हमारे VijayPath Education की नोट्स अगर उसके पास रहे हैं जीके के नोट्स वन लाइनर फॉर्म में, तो उसमें पहले पेज पर ही जिसमें भारतीय मैन से रिलेटेड क्वेश्चन थे, प्रसिद्ध व्यक्तियों से रिलेटेड क्वेश्चन थे, पहले ही पेज में आपका ये क्वेश्चन वहाँ पर रखा गया था। प्रमुख निर्वाचन आयुक्त पहले कौन थे? सुकुमार सेन, जिन्होंने भी आंसर ऑप्शन बी दिया है उनका बिल्कुल सही आंसर रहेगा। अगला प्रश्न, भारत के पहले चुनाव आयुक्त कौन थे? तो पहले चुनाव आयुक्त कौन थे? अभी मैंने आपको बताया, doctor Sukumar Sen. Option D right answer है। अगला क्वेश्चन, क्वेश्चन नंबर 90, संवैधानिक राजसी का मतलब क्या होता है? संवैधानिक राजसी, राजसी का मतलब राजा द्वारा क्या, क्या किया जाता है? राजा के द्वारा शक्तियों का प्रयोग किया जाता है, क्योंकि राजा क्या करता है, जब वो किसी पद पर होता है तो संविधान के द्वारा जो उसको शक्तियाँ प्राप्त हैं उनका वो प्रयोग करता है। तो कौन सा ऑप्शन होगा? ऑप्शन डी, संविधान द्वारा प्राप्त शक्ति के अनुसार राजा के द्वारा शक्तियों का प्रयोग किया जाता है। ऑप्शन डी इस क्वेश्चन का राइट आंसर रहेगा। अगला प्रश्न है क्वेश्चन नंबर 91, राज्यपाल को पद की शपथ किसके द्वारा दिलाई जाती है? राज्यपाल जो हमारा स्टेट का गवर्नर होता है उसको शपथ कौन दिलाता है? उच्च न्यायालय के मुख्य न्यायाधीश, राष्ट्रपति, विधानसभा के अध्यक्ष या फिर भारत के मुख्य न्यायाधीश। मोस्ट इंपोर्टेंट क्वेश्चन आपके लिए रहेगा, कौन उनको जो है वो शपथ दिलाता है? तो उनको शपथ जो है वो किसके द्वारा दिलाई जाती है? उच्च न्यायालय के मुख्य न्यायाधीश के द्वारा उनको शपथ दिलाई जाती है। आपको ध्यान में रखना है, इनको जो है वो ये राष्ट्रपति के द्वारा अपॉइंट किए जाते हैं, लेकिन इनको जो <coughs> सॉरी इनको जो शपथ है वो राष्ट्रपति के द्वारा नहीं दी जाती, इनको शपथ दी जाती है जो उच्च न्यायालय के, जो हाई कोर्ट के जो मेन जज होते हैं, मुख्य न्यायाधीश होते हैं, वरिष्ठ न्यायाधीश होते हैं, उनके द्वारा इनको शपथ दिलाई जाती है। तो ऑप्शन ए इस क्वेश्चन का राइट आंसर रहेगा। अगला प्रश्न है, निम्नलिखित में से किसने किसी भारतीय राज्य में मुख्यमंत्री के रूप में सबसे लंबी सेवा की है? इंपॉर्टेंट क्वेश्चन है। अब ये क्वेश्चन आपके ऑप्शन के अकॉर्डिंग डिपेंड करता है। यहाँ पर कोई और मुख्यमंत्री भी हो सकता है जिसने काफी लंबे टाइम तक सेवा की है। जैसे कि अगर मैं हिमाचल की बात करूँ तो जो हमारे वीरभद्र सिंह थे वो लगा सॉरी छह बार जो है वो हिमाचल के मुख्यमंत्री रहे हैं। लेकिन ये क्वेश्चन ऑप्शन के ऊपर डिपेंड करता है। इसमें आपको बोला गया कि इनमें से, इन ऑप्शन में से कौन से राज्य में एक मुख्यमंत्री थे जिन्होंने सबसे लंबी सेवा जो है वो की है? प्रताप सिंह कैरो, भैरव सिंह शेखावत, ज्योति बसु या फिर देवीलाल। तो कौन से मुख्यमंत्री थे? तो वो वो थे ज्योति बसु। ऑप्शन सी इस क्वेश्चन का राइट आंसर रहेगा। ये पश्चिम बंगाल के मुख्यमंत्री जो है वो रहे थे और इन्होंने इन ऑप्शन के, इन ऑप्शनों से, ये जो ऑप्शन में आपके नाम दिए गए हैं, इनसे जो है वो सबसे लंबी सेवा जो है वो की है। 1977 से लेके 2000 तक जो है वो ये मुख्यमंत्री वहाँ के रहे थे। अगला प्रश्न है आपके पास, भारत में किस राज्य में पहली राज्य में महिला मुख्यमंत्री कभी नहीं बनी? इन चार राज्यों की बात की जा रही है ऑप्शन के अकॉर्डिंग तमिलनाडु, राजस्थान, उत्तर प्रदेश या महाराष्ट्र, इनकी मुख्यमंत्री जो है वो कभी भी कोई महिला नहीं बनी है, ये आपको बताना है। तो अगर मैं सबसे पहले तमिलनाडु की बात करूँ तो तमिलनाडु में जो है वो एक जानकी रामचंद्र और जयललिता, ये तो आपने सुना होगा जयललिता जी का नाम, तो ये जो है वो तमिलनाडु की मुख्यमंत्री रह चुकी हैं। उसके बाद राजस्थान की भी एक महिला मुख्यमंत्री रह चुकी हैं वसुंधरा राजे, इनका नाम भी आपने सुना होगा। उसके बाद उत्तर प्रदेश की अगर मैं बात करूँ तो मायावती काफ़ी प्रसिद्ध नाम है, और सुचेता कृपलानी जो कि पहली मुख्यमंत्री थी यूपी की महिला में, तो ये भी वहाँ की मुख्यमंत्री रह चुकी हैं। तो इसलिए ऑप्शन कौन सा बचा? ऑप्शन डी, महाराष्ट्र की अभी तक कोई भी महिला मुख्यमंत्री नहीं बनी है। अगला क्वेश्चन है, निम्नलिखित निम्नलिखित में से कौन भारत के किसी राज्य का निरंतर तीसरी बार मुख्यमंत्री बना है? तो इनमें से ये आपको बताना है कि लगातार तीसरी बार मुख्यमंत्री कौन बने बना है? जयललिता, तरुण गोगोई और नीतीश कुमार। तो क्या इसका राइट आंसर रहेगा? तो इसका राइट आंसर क्या है? ऑप्शन बी तरुण गोगोई इसका राइट आंसर रहेगा। अपना आंसर एक बार कमेंट करें कि तरुण गोगोई किस राज्य के मुख्यमंत्री बने हैं। एक बार इंटरनेट से भी आप इसकी हेल्प जो है वो ले सकते हैं, क्योंकि कहीं ना कहीं से जब आप क्वेश्चन सर्च करते हैं तो वो चीज़ आपके माइंड में बिल्कुल हिट हो जाती है। अगला प्रश्न है 95 क्वेश्चन, लास्ट के छह क्वेश्चन हमारे पास बचे हैं। 73 संवैधानिक संशोधन का संबंध किससे है? 73 संवैधानिक संशोधन जो है वो किसके साथ जुड़ा है? पंचायती राज के साथ ही जुड़ा है। तो ऑप्शन ए क्या हो जाएगा हमारा, इस क्वेश्चन का राइट आंसर रहेगा। अगला प्रश्न है, पंचायती राज को किस संशोधन ने संस्थापित किया था? तो ये अभी मैंने आपको बता दिया, 73 जो है वो पंचायती राज से जुड़ा है। तो ऑप्शन सी जिन्होंने भी आंसर दिया बिल्कुल सही है। अगला प्रश्न, किन संशोधन ने नगरीय स्थानीय सरकारों को संवैधानिक दर्जा दिया? पंचायत हमारी जुड़ी है 73 से, तो नगरीय नगरीय संस्थानिक सर किसके साथ जुड़ी है? तो ये जुड़ी है 74 से। ऑप्शन बी इस क्वेश्चन का राइट आंसर रहेगा। 98 क्वेश्चन, भारत में पंचायती राज प्रणाली संविधान के किस अनुच्छेद के निर्देश के अंतर्गत शुरू हुई थी? कौन से आर्टिकल के द्वारा जो है वो ये शुरू की गई थी? 32, 40, 45 और 51। किसमें जो है वो ये हमारा पंचायती राज सिस्टम जो है वो आता है। आर्टिकल बिल Organisation of village panchayat article 40 ये हमें बताता है। तो ऑप्शन बी जो है वो हमारे पास इसका बिल्कुल राइट आंसर रहेगा। बीएड एंट्रेंस के लिए आपका एक क्वेश्चन इंपॉर्टेंट रह सकता है। अगला प्रश्न है question number 99, second last question आज की इस क्लास का। भारतीय संविधान में कौन सा अनुच्छेद राज्य सरकारों को ग्राम पंचायतों के गठन का निर्देश देता है? क्या इसका राइट आंसर रहेगा? तो अभी मैंने आपको बता दिया, ऑर्गेनाइजेशन ऑफ विलेज पंचायत यानी कि किसका गठन, पंचायतों की ऑर्गेनाइजेशन, पंचायतों का गठन किस आर्टिकल में आता है? तो आर्टिकल 40 अभी मैंने आपको बताया, ऑप्शन सी इसका क्या रहेगा, राइट आंसर रहेगा। अगला अंतिम प्रश्न है आज की इस क्वेश्चन का, इसलिए दो क्वेश्चन मैंने यहाँ पर ऐड ऑन किए हैं। पहला क्वेश्चन है आपके पास, महिलाओं के सशक्तिकरण के लिए राष्ट्रीय नीति किस वर्ष में अपनाई गई थी? किस वर्ष अपनाई गई थी? तो ऑप्शन सी 2001 में जो है ये अपनाई गई थी। ऑप्शन सी इस क्वेश्चन का राइट आंसर यहाँ पर रहेगा। 2001 में महिला के लिए सशक्तिकरण के लिए राष्ट्रीय नीति अपनाई गई थी। और आज की इस क्लास का अंतिम प्रश्न, इंपॉर्टेंट प्रश्न, भारत में सूचना का अधिकार। सूचना का अधिकार का मतलब है राइट टू इंफॉर्मेशन। जब हम आरटीआई देते हैं, क्या देते हैं? आरटीआई देते हैं, राइट टू इंफॉर्मेशन। ये कब शुरू किया गया था? भारत में किस दिन ये शुरू किया गया था? 15 अगस्त 2005, 15 मार्च 2005, 15 जून 2005 या फिर 15 जुलाई 2005। क्या इसका राइट आंसर रहेगा? भारत में सूचना का अधिकार अधिनियम जो है वो 2005 में 15 जून को जो है वो शुरू किया गया था। यानी कि आरटीआई कब लॉन्च की गई थी? 15 जून 2005 में लॉन्च की गई थी। तो आई होप अभी तक जो आपके टॉप 100 क्वेश्चन आपको कराए हैं उनमें से लगभग 80 से ज़्यादा क्वेश्चन जो है वो आपके बिल्कुल सही हैं। जिन भी स्टूडेंट के यहाँ पर आंसर अ, सही हैं वो अपना एक बार स्कोर यहाँ पर हमारे साथ ज़रूर शेयर करें। कैसी आपको क्लास लगी कमेंट करके आप ज़रूर बताएं। एक बार फिर से मैं आप सभी का धन्यवाद करता हूँ कि आपने क्लास को एंजॉय किया, अपना एक बार आपने GK Test किया। अगली बार फिर से इसी प्रकार की क्लासेस के साथ मैं आपसे जुड़ूंगा। तब तक के लिए जय हिंद, जय भारत।